नमस्कार युवा मित्रों, आज मैं उन जुझारू नवयुवकों से बात करना चाहता हूँ जो 21 से 25 वर्ष के हैं, कम पढ़े लिखे हैं या अच्छे पढ़े लिखे हैं, बेरोजगार हैं और वो कोई ऐसा काम करना चाहते हैं जो जीवन भर बिजनेस चल सके। ऐसे बिजनेस के बारे में मैं बताना चाहता हूँ। वो बिजनेस करके आप लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। और ये बिजनेस यदि आपने अपनी छोटी उम्र यानी 21 से 25 साल की उम्र में शुरू कर दिया तो ये समझिए पोबारे 25 हो जाएंगे आपके। ये बिजनेस आप गांव के हैं तो भी कर सकते हैं, आप यदि शहर के हैं तो भी कर सकते हैं। ये बिजनेस आप अपने घर के आसपास से शुरू कर सकते हैं और ये बिजनेस आप बड़े शहरों में भी शुरू कर सकते हैं। इस बिजनेस के बारे में मैं जो बात कर रहा हूँ वो बिजनेस आप लाख दो लाख रुपए से भी शुरू कर सकते हैं, पाँच दस लाख रुपए से भी शुरू कर सकते हैं और और ज़्यादा पैसा लगा करके भी ये बिजनेस किया जा सकता है। जिस बिजनेस के बारे में मैं बात करना चाहता हूँ वो बिजनेस आप अकेले हैं तो भी कर सकते हैं। यदि आपके घर में कोई और आदमी आपका साथ देने वाला है इस बिजनेस में तो भी ये बिजनेस कर सकते हैं और उम्र दराज व्यक्ति भी इस बिजनेस को कर सकते हैं, बशर्ते कि उनके साथ में कोई नवयुवकों की टीम हो। तो आइए, आज मैं जो बिजनेस आपको बताने जा रहा हूँ उसकी थोड़ी सी रूपरेखा मैंने बना दी है, आप समझ गए होंगे। ये बिजनेस है ठेकेदारी का बिजनेस। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज के इस युग में सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाला ये बिजनेस है और ये बिजनेस बहुत जल्दी प्रोग्रेस कर रहा है। दुनिया भर की मकान, बिल्डिंग, रोड वर्क, नहर के काम और कई प्रकार के काम निकल रहे हैं। यदि आप इस बिजनेस में ठेकेदारी का लाइसेंस बनवा लेते हैं तो आप सरकारी ठेकेदार बनके लाखों नहीं करोड़ों रुपया कमा सकते हैं। और ऐसे मैंने कई आदमी देखे हैं जो साधारण पढ़े लिखे होकर की भी अच्छा पैसा कमा रहे हैं। आप भी ये बिजनेस करके बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। यदि आप कोई बेरोजगार इंजीनियर हैं, आपकी सर्विस नहीं लगी है तो भी आप ये बिजनेस कर सकते हैं। यदि आप कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और आपका काम नहीं चल रहा है तो भी ये बिजनेस कर सकते हैं। यदि आप कोई वकील हैं तो भी आप ये बिजनेस कर सकते हैं, यदि आपका पेशा नहीं चल रहा है तो। और इसके अलावा यदि आप पाँचवीं, दसवीं, बारहवीं पढ़े लिखे भी हैं तो भी ये बिजनेस कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस बिजनेस का लाइसेंस बनवाने में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं। देखिए बंधुओं, इस बिजनेस का लाइसेंस बनवाने के लिए यानी ठेकेदारी का लाइसेंस बनवाने के लिए आपको पहला चाहिए होता है आधार कार्ड जो आपके पास उपलब्ध है। दूसरा चाहिए होता है पैन कार्ड जो आप किसी भी वकील की सहायता से पाँच दस दिन में बनवा सकते हैं। और तीसरा चाहिए होता है जीएसटी नंबर, वो भी आप पंद्रह दस दिन में आराम से बनवा सकते हैं। इसके अलावा आपको चाहिए एक नेशनलाइज्ड बैंक में, किसी भी अच्छी बैंक में आपका करंट अकाउंट जो आप किसी भी बैंक में खुलवा सकते हैं। करंट अकाउंट खुलवाना इसलिए ज़रूरी है कि किसी भी बिजनेस को करने के लिए आपका चालू खाता होना बहुत ज़रूरी है। अब बात आती है आइडेंटिटी, आपके एड्रेस प्रूफ की। तो दो आपकी आईडी कोई चाहिए जो आपको ये साबित कर सकते हैं, आपका एड्रेस प्रूफ हो जाए, ऐसी आपकी दो आईडी ज़रूर चाहिए। इसके अलावा आपको चाहिए अनुभव प्रमाण पत्र। अनुभव प्रमाण पत्र के मामले में मैं ये कहूँगा, यदि आपने बी यानी बैचलर इन इंजीनियरिंग की है तो आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, यानी आपने इंजीनियरिंग की है तो कोई ज़रूरत नहीं है, और इंजीनियरिंग नहीं की है, आप साधारण दसवीं बारहवीं पढ़े लिखे हैं तो आप किसी ठेकेदार के पास में आपने काम किया है तो उससे आप अनुभव का प्रमाण पत्र ले लेंगे और उससे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। यदि आपने अभी तक ये अनुभव प्रमाण पत्र नहीं लिया है तो मैं कहूँगा आप चार छः महीने बारह महीने किसी ठेकेदार के पास में काम कर लीजिए और वो आपको काम करने के बाद में अनुभव प्रमाण पत्र दे देंगे, उससे आपका रजिस्ट्रेशन बन जाएगा। अब आपको चाहिए होता है पचास हज़ार रुपये की सिक्योरिटी डिपॉजिट जो एक एफडी के बतौर दी जाएगी, और वो एफडी आपके नाम से हो सकती है या जिस विभाग में आप रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं उनके अधिशासी अभियंता के नाम से वो एफडी बन सकती है, या आप दोनों के नाम से बन सकती है, या प्लेज हो सकती है, या आपके पास पहले की कोई एफडी बनी हुई हो तो वो भी काम में आ सकती है।
अब आपको करना क्या होता है, जिस विभाग में आप रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं यानी लाइसेंस बनवाना चाहते हैं, जैसे PHED, PWD, IGNP या और किसी भी डिपार्टमेंट में आप रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, ठेकेदारी का लाइसेंस बनवाना चाहते हैं, वहां आपको उनके अधिशासी अभियंता कार्यालय में जाना चाहिए। ऑनलाइन भी रजिस्ट्रेशन होते हैं और ऑफलाइन भी होते हैं। वैसे ज़्यादातर डी क्लास ठेकेदार के लाइसेंस के लिए, ये मैं डी क्लास ठेकेदार के लाइसेंस की प्रक्रिया बता रहा हूँ, उसमें ये इतनी वो सिक्योरिटी डिपॉजिट लगती है। सामान्य थोड़ी सी फीस होती है उनकी, वो आप वहाँ ऑफिस में जाके पता कर लीजिएगा। उस फीस को आप जमा करवा दीजिए, फॉर्म भरना पड़ता है आपको, वो फॉर्म भर दीजिए। वहाँ उस अधिशासी अभियंता कार्यालय में आप जाएंगे तो वहाँ आपको डिविजनल अकाउंटेंट मिलेंगे, आप उनसे बात कीजिए, वो आपको सीधे रजिस्ट्रेशन बाबू के पास में भेजेंगे और वो आपको एक फॉर्म देंगे, उस फॉर्म को आप फिलअप करेंगे। उसमें साधारण सी जानकारियाँ होती हैं, वो जानकारियाँ दे करके आप साथ में जो मैंने डॉक्यूमेंट्स और एफडी वगैरह बताई हैं वो लगा दीजिए। और उनकी कोई सामान्य फीस होती है उसका डीडी या जैसे भी वो जमा करवाना चाहें वैसे वो जमा करवा दीजिए और महीने भर में आपका रजिस्ट्रेशन तैयार हो जाएगा। और रजिस्ट्रेशन तैयार होने के बाद में अब आप एक ठेकेदार रजिस्टर्ड contractor बन गए हैं और उसके बाद में जब भी एनआईटी निकलती है आप अच्छी तरह से आराम से ठेका ले सकते हैं और अपना कार्य शुरू कर सकते हैं। ये प्रक्रिया सारी मैंने सीधे और सरल शब्दों में बताई है। आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो हमारी चैनल dosathitv को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पसंद आता है लाइक कीजिएगा और सारे दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि लोग जो ठेकेदारी करना चाहते हैं उनको ये भ्रम नहीं रहे कि ठेकेदारी का लाइसेंस बनवाना बहुत दुश्वार कार्य है। ऐसा कुछ नहीं है। आप आराम से ठेकेदारी का लाइसेंस बनवा करके आराम से अपना ठेकेदारी का बिजनेस कर सकते हैं। धन्यवाद।